Hello friends, magical threadz में आपका स्वागत है। आज देखिए हम Laddu Gopal जी की ये फ्लावर्स वाली ड्रेस बनाएंगे। ये ड्रेस मैंने दीपावली के लिए बनाई है, लेकिन आप इसे किसी भी ओकेज़न पर बना सकते हैं, न्यू ईयर के लिए बना सकते हैं या फिर लोहड़ी के लिए बना सकते हैं। और इसके लिए देखिए मैंने ग्यारह नंबर Crochet Hook लिया है थ्री एम एम। और ये जो मेरी वूल है ये चार प्लाई की है, तीन प्लाई की वूल से भी आप बना सकते हैं। और यहाँ पर ये जो मैंने ड्रेस बनाई है ये मैंने छः और सात नंबर Laddu Gopal जी के लिए बनाई है। ये छः नंबर की चोली है। छः नंबर की चोली के लास्ट में मेरे पास अट्ठाईस डबल क्रोशिया है, ट्वेंटी एट। जो सात नंबर की चोली है उसके भी लास्ट में अट्ठाईस डबल क्रोशिया है, ट्वेंटी एट। तो दोनों का घेरा सेम बनेगा, छः और सात का। और अगर आप इसे चार या पाँच में बनाना चाहते हैं तो आपने इतना करना है। यहाँ पर जो येलो राउंड है ये मैंने छः बनाए हैं, लेकिन ये जो चार और पाँच की अगर आप बनाते हैं तो इसमें आप पाँच बनाएं, एक दो तीन चार पाँच। ज़रूरी नहीं है आपने यही घेरा बनाना है। घेरा आप सिंपल जो एक फ्रंट पोस्ट वाला घेरा होता है वो भी बना सकते हैं। ये थोड़ा अलग तरह का मैंने घेरा बनाया है, ये देखिए। तो घेरा आप कोई भी बना सकते हैं। और मेरे चैनल पर देखिए बहुत सारी Laddu Gopal जी की ड्रेसेस की वीडियोस हैं, उन सभी की मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है, उसका नाम है Laddu Gopal जी की विंटर और Woolen ड्रेसेस करके मैंने नाम रखा है। अगर आप इस ड्रेस के अलावा कोई ड्रेस बनाना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट से देखकर बना सकते हैं। उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास छः नंबर Laddu Gopal जी की ड्रेस की चोली है। चोली के लास्ट में मेरे पास अट्ठाईस डबल क्रोशिया है, ट्वेंटी एट। सात प्लस सात चौदह और चौदह ये बैक साइड है, मतलब सेवन प्लस सेवन फोर्टीन और फोर्टीन बैक साइड है, टोटल ट्वेंटी एट है। और इस चोली की वीडियो देखने के लिए आप मेरा चैनल ओपन कर लें। यहाँ पर देखिए मैंने मेरा चैनल ओपन किया है, Magical Threadz प्लेलिस्ट के ऊपर जाएंगे। यहाँ नीचे देखिए Woolen ड्रेसेस की प्लेलिस्ट है, तो यहाँ पर ये आपको छः नंबर की चोली मिल जाएगी। ये देखिए इसमें बहुत सारी ड्रेसेस हैं। अगर आप कोई ड्रेस बनाना चाहते हैं तो यहाँ से देखकर बना सकते हैं। ये देखिए आठ नंबर की चोली है और ये देखिए ये है छः नंबर की चोली। ये जो वीडियो है उसके साथ देखिए ये ऊपर लिखा है थंबनेल के ऊपर, तो इस चोली को देखकर ही मैंने ये बनाई है। अब देखिए हमने क्या किया है, यहाँ हम आर्म होल वाली साइड आ गए, यहाँ से घेरा बनाना स्टार्ट करेंगे। ये हमने तीन चेन ली है। तीन चेन लेकर इसी जहाँ पर हमने लास्ट टाइम स्लिप स्टिच बनाया है वहीं पर मैंने एक डबल क्रोशिया किया। तो ये तीन की चेन को एक डबल क्रोशिया काउंट करेंगे, एक हमने बनाया तो इस स्टिच में ये दो हो गए। अब नेक्स्ट में भी दो बनाएंगे, एक, एक और, फिर नेक्स्ट में एक, एक और।
ये देखिए इसमें भी दो हैं, इसमें दो हैं, फिर इसमें दो हैं। तो रो को इसी तरह से कंप्लीट करेंगे। तो राउंड देखिए मैंने कंप्लीट कर लिया, हर चेन में मैंने दो डबल क्रोशिया किए हैं। अब हम राउंड को ज्वाइन करेंगे। यहाँ पर देखिए ये हमारी तीन की चेन है, तीन एक दो तीन, थर्ड चेन में हम राउंड को ज्वाइन नहीं करेंगे। ये जो हमारा पहला डबल क्रोशिया है उसकी चेन में मैंने स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया। इसके बाद मैंने एक चेन ली, धागा यहाँ पर धागा लिया। चाहे देखिए हमने ज्वाइन सेकंड डबल क्रोशिया में किया है, लेकिन जो तीन के चेन है हमने पहला स्टिच इसी को मानना है हर रो में, तो इसी को हम उठाएंगे इस तरह से फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। एक फ्रंट पोस्ट किया। अब ये हमारा सेकंड वाला डबल क्रोशिया है जिसकी चेन में मैंने ज्वाइन किया था, अब सेकंड उसको लिया हमने। तो हर चेन डबल क्रोशिया को उठाकर हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे एक। ये देखिए इस तरह से उठाया, फ्रंट पोस्ट बनाया, इस तरह से उठाया, इसे फ्रंट पोस्ट किया, राउंड कंप्लीट करेंगे। इस राउंड में हमने कोई भी स्टिच इंक्रीज नहीं करना, हर डबल क्रोशिया को लेकर एक फ्रंट पोस्ट करेंगे। तो सेकंड राउंड देखिए हमारा कंप्लीट हो गया। लास्ट डबल क्रोशिया को उठाकर मैंने फ्रंट पोस्ट किया। अब ज्वाइन करेंगे। ज्वाइन हमने हर बार इसी तरह से करना है। पहला जो हमारा यहाँ पर देखिए पहला जो हमारा फ्रंट पोस्ट है उसकी चेन है ये, यहाँ पर मैं ज्वाइन नहीं करूँगी। जो नेक्स्ट हमारा फ्रंट पोस्ट है सेकंड वाला, सेकंड वाले फ्रंट पोस्ट की चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया। जब भी हम इस तरह से ज्वाइन करेंगे सेकंड वाले स्टिच के ऊपर ज्वाइन करेंगे, लेकिन उठाना हमने शुरू हमने पहले से ही करना है। एक चेन ली, एक चेन लेकर ये हमारा पहला जो डबल क्रोशिया है इसको उठाएंगे। लेकिन यहाँ पर देखिए हमने ये पहला हमारा फ्रंट पोस्ट है उसके नीचे एक चेन भी होती है जो अभी हमने ली है। तो जब हम इस इसको हमने उठाना है तो इस तरह से नहीं उठाना, ये जो चेन है ये साथ नहीं आएगी, हमने सिर्फ फ्रंट पोस्ट को उठाना है इस तरह से। यहाँ पर देखिए सेकंड में अब ज्वाइन किया, एक चेन ली, एक चेन लेकर पहला जो हमारा फ्रंट पोस्ट है उसको उठाया हमने। हर बार हम इसी तरह से ज्वाइन करेंगे। इसके बाद अब यहाँ पर देखिए देखिए अभी हमारे दो राउंड कंप्लीट हुए हैं। जब हमने फर्स्ट राउंड बनाया था चोली के लास्ट में मेरे पास अट्ठाईस डबल क्रोशिया थे, फर्स्ट में सारे डबल किए तो फिफ्टी सिक्स हो गए, छप्पन। सेकंड राउंड में हमने कोई इंक्रीज़ नहीं किया, यहाँ पर भी ये छप्पन है। अब यहाँ पर हम इंक्रीज़ करेंगे। पहला हमने फ्रंट पोस्ट किया, इसके बाद देखिए नेक्स्ट हमारा ये सेकंड वाला जो डबल क्रोशिया है इसकी चेन में हमने डबल क्रोशिया किया।
फिर इसी स्टिच को उठाएंगे फ्रंट पोस्ट की तरह। तो यहाँ पर हमने एक स्टिच देखिए बीच में इंक्रीज कर दिया। ये हमारा पहला फ्रंट पोस्ट के ऊपर पहला, दूसरे के ऊपर दूसरा है और बीच में हमारा देखिए एक डबल क्रोशिया भी आ गया। फिर से देखिए हर डबल क्रोशिया ये जो फ्रंट पोस्ट है इसी तरह से बनेगा। अब देखिए ये थर्ड फ्रंट पोस्ट है, पहले हम इसकी चेन में बनाएंगे डबल क्रोशिया, फिर हम इसी स्टिच को फ्रंट पोस्ट की तरह उठाएंगे। फिर से देखिए नेक्स्ट है, ये फोर्थ है हमारा फ्रंट पोस्ट। पहले हमने यहाँ पर डबल क्रोशिया किया, जिस फ्रंट पोस्ट की चेन में किया है अब हमने उसी फ्रंट पोस्ट को उठाना है और फ्रंट पोस्ट करना है। फिर हम नेक्स्ट चेन में बनाएंगे डबल क्रोशिया, जिस चेन में बनाया है उसी के हमने फ्रंट पोस्ट को लेकर फ्रंट पोस्ट किया। राउंड को कंप्लीट करेंगे। देखिए हर फ्रंट पोस्ट के सेंटर में एक स्टिच बनता जा रहा है, तो ये डबल हो जाएंगे। 56 थे 56, तो 56 का डबल हो जाएगा 112, 112। कंप्लीट करेंगे। थर्ड राउंड देखिए कंप्लीट होने वाला है। जब आप ये राउंड बनाएं तो डबल क्रोशिया जो हमने बनाना है वो थोड़ी छोटी हाइट का रहेगा, मतलब नॉर्मल रहेगा, लेकिन जो हमने फ्रंट पोस्ट बनाना है उसकी लेंथ थोड़ी बड़ी रखनी है, क्योंकि जो डबल क्रोशिया बनाते हैं वो हम यहाँ ऊपर चेन के ऊपर बनाते हैं तो उसकी हमने नॉर्मल हाइट रखनी है, लेकिन जो हम फ्रंट पोस्ट बनाते हैं तो ये नीचे से स्टिच को उठाते हैं, तो इसलिए उसकी हाइट जो है फंदे की थोड़ी बड़ी रहेगी। ये देखिए यहाँ पर डबल क्रोशिया फ्रंट पोस्ट, इसके बाद फिर से फ्रंट पोस्ट है, तो यहाँ लास्ट में आपने ध्यान रखना है एक आपका डबल क्रोशिया भी आएगा। फिर हमने राउंड को ज्वाइन करना है। ज्वाइन हम उसी तरह से करेंगे। ये पहला फ्रंट पोस्ट है इसे छोड़ देंगे। सेकंड जो हमारा डबल क्रोशिया है सेंटर में उसकी चेन में हमने ज्वाइन किया, एक चेन ली, धागा लिया, फ्रंट पोस्ट को उठाएंगे, पहले वाले फ्रंट पोस्ट को इस तरह से। अच्छा, ये जब आपका राउंड थर्ड राउंड कंप्लीट हुआ है तो आप यहाँ पर इसे रख के देखें, आपको लगेगा कि स्टिच कुछ ज़्यादा ही इंक्रीज़ हो गए हैं, तो इस तरह से आपको झोल दिखेगा, लेकिन इसकी आप टेंशन ना लें। जब आप नेक्स्ट राउंड और उसके नेक्स्ट राउंड बनाएंगे तो ये आप अपने आप ठीक हो जाएगा। ये झोल इसलिए आया है क्योंकि इस राउंड में हमने 56 स्टिच इंक्रीज़ कर दिए हैं, 56। तो नेक्स्ट हम जो राउंड बनाएंगे उसमें कोई भी स्टिच इंक्रीज़ नहीं करेंगे तो ये ठीक हो जाएगा। हमने फ्रंट पोस्ट किया, अब ये देखिए बीच में डबल क्रोशिया है, डबल क्रोशिया सेम हमने राउंड रिपीट करना है, डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनेगा, फ्रंट पोस्ट को लेकर फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। फिर से देखिए ये डबल क्रोशिया है सेंटर में, इसके ऊपर हमने डबल क्रोशिया किया चेन में, आगे देखिए ये फ्रंट पोस्ट है, फ्रंट पोस्ट को लेकर फ्रंट पोस्ट किया। फ्रंट पोस्ट को हम थोड़ा लेंथ उसकी रखेंगे स्टिच की। फिर देखिए ये डबल क्रोशिया है, डबल क्रोशिया की चेन को लेकर डबल क्रोशिया किया। इसके बाद देखिए फ्रंट पोस्ट किया, तो कंप्लीट करेंगे। राउंड को ज्वाइन करेंगे, एक दो तीन चार, फोर्थ राउंड मेरा कंप्लीट हो गया। लास्ट में देखिए डबल क्रोशिया किया। उसके बाद जो पहला फ्रंट पोस्ट है उसे छोड़ देंगे। सेकंड जो हमारा डबल क्रोशिया है उसकी चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया, एक चेन ली, पहले फ्रंट पोस्ट को उठाया, ये साथ में जो एक चेन है इसे नहीं लेंगे, ऊपर से उठाया है इसे फ्रंट पोस्ट को। फिफ्थ राउंड स्टार्ट हो गया, सेम राउंड रिपीट करेंगे, एक डबल क्रोशिया एक फ्रंट पोस्ट, ये फ्रंट पोस्ट, फिर डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया किया, फिर फ्रंट पोस्ट को लेकर फ्रंट पोस्ट किया, फिर डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया, फ्रंट पोस्ट के ऊपर फ्रंट पोस्ट, कंप्लीट करेंगे। तो राउंड देखिए ज्वाइन करेंगे, लास्ट में देखिए डबल क्रोशिया किया। इसके बाद हमने ज्वाइन करना है, पहले वाला जो फ्रंट पोस्ट है उसे छोड़ देंगे, जो सेकंड डबल क्रोशिया है उसकी चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया। इसके बाद एक चेन ली। तो अभी देखिए मेरा एक दो तीन चार पाँच, फिफ्थ राउंड मेरा कंप्लीट हुआ है। अभी मैं सिक्स्थ राउंड स्टार्ट करूँगी। आप चाहें तो देखिए यहाँ पर, आप चाहें तो फाइव राउंड के बाद भी पैटर्न स्टार्ट करते हैं, कर सकते हैं, या फिर आप सिक्स राउंड के बाद स्टार्ट कर लें। पांच राउंड बनाने पर जो मेरा सेंटर वाला सर्कल है सवा छः इंच तैयार हुआ है। अगर आपको ड्रेस का जो डायमीटर है वो थोड़ा बड़ा चाहिए तो आप एक राउंड और बना लें सेम स्टिच के साथ। अगर आपको थोड़ा छोटा चाहिए तो आप यहीं से आगे पैटर्न स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैं अभी एक राउंड और बनाऊंगी सेम स्टिच के साथ। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हमने डबल किए थे सारे डबल क्रोशिया, तो 56 हो गए थे, छप्पन, सेकंड में 56 थे, थर्ड में हमने 112 किए हैं, फोर्थ में 112 है, फिफ्थ में 112 है। अब सिक्स्थ बनाएंगे उसमें भी 112 बनाएंगे। ये देखिए सेंटर में एक डबल क्रोशिया, एक और एक, ये तीन सेम है। अब जो फोर्थ राउंड बनाऊंगी वो भी मैं बिल्कुल सेम बनाऊंगी, फिर डबल क्रोशिया। तो ये आपकी चॉइस है, ये आपने बनाना है राउंड, या आपको डायमीटर थोड़ा छोटा चाहिए, छोटा चाहिए तो ये राउंड ना बनाएं। कंप्लीट करेंगे। सिक्स राउंड देखिए कंप्लीट हो गया। अभी आप देखिए ड्रेस में बिल्कुल भी झोल नहीं है। अब हमने इसे ज्वाइन करना है, डबल क्रोशिया किया। अब देखिए यहाँ पर मैंने पहला जो फ्रंट पोस्ट है उसी की चेन में ज्वाइन किया है, क्योंकि यहाँ पर और हमने आगे नहीं बनाना। इसके बाद मैं यहाँ पर ग्रीन कलर स्टार्ट करूँगी।
अगर आप बड़ी ड्रेस बनाते हैं तो फिर आपने ये जो सेकंड डबल क्रोशिया है वहाँ पर ज्वाइन करना है, लेकिन इसके बाद मैंने और येलो कलर से नहीं बनाना, इसलिए मैंने फ्रंट पोस्ट के ऊपर ज्वाइन किया है। पहला जो फ्रंट पोस्ट है उसकी चेन में पहले यहाँ पर एक चेन ले लें और फ्रंट पोस्ट की पहला ही जो फ्रंट पोस्ट है जिसमें हमने ज्वाइन किया है वहाँ पर मैंने सिंगल क्रोशिया किया, फिर नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया किया, फिर नेक्स्ट में, फिर नेक्स्ट में, हर चेन को लेकर मैं एक सिंगल क्रोशिया करूँगी इस तरह से। राउंड को देखिए ज्वाइन करेंगे। लास्ट जो डबल क्रोशिया है उसकी चेन में मैंने सिंगल क्रोशिया किया। अब ये फ्रंट पोस्ट के ऊपर जो हमारा सिंगल क्रोशिया है फर्स्ट, उसकी चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया। तो अभी आप देखिए जो इसका डायमीटर है सात इंच है। ये मैंने आपको इसलिए दिखाया है ताकि आप डायमीटर जितना रखना है वो आप अंदाज़ा लगा सकें। आगे देखिए एक दो तीन, तीन चेन ली डबल क्रोशिया की हाइट की, दो चेन ली जो हमने सेंटर में लेनी है, दो डबल क्रोशिया के, धागा लिया, एक चेन स्किप करेंगे, नेक्स्ट में डबल क्रोशिया करेंगे, लेकिन डबल क्रोशिया जो है यहाँ पर बहुत बड़े बड़े नहीं बनाएंगे, थोड़ा छोटी हाइट का ही रखेंगे, यानी कि इस तरह से। फिर एक और दो चेन ली, एक स्किप की, नेक्स्ट में डबल क्रोशिया किया, फिर एक और दो चेन ली, एक स्किप की, नेक्स्ट में डबल क्रोशिया बनाया, एक दो चेन ली, एक स्किप की। तो इस तरह से हमने राउंड को कंप्लीट करना है। यहाँ पर सेंटर में दो चेन लेते हैं, इसीलिए यहाँ पर दो चेन हमने सेंटर वाली ली, तीन हमने डबल क्रोशिया की हाइट के लिए कंप्लीट करेंगे। राउंड देखिए कंप्लीट हो गया, ज्वाइन करेंगे। देखिए एक और दो चेन ली, एक चेन फिर स्किप की और यहाँ पर एक दो तीन थर्ड चेन में हमने स्लिप स्टिच से सॉरी स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे। दो हमने चेन ली, थर्ड चेन में ज्वाइन किया इस तरह से। तो अब यहाँ पर ये जो मेरे पास होल बने हैं तो ये मेरे पास 56 है, छप्पन। इसके बाद फिर उसी तरह से एक दो तीन चेन लिया डबल क्रोशिया की हाइट की, दो चेन ली हमने जो सेंटर में लेते हैं। इसके बाद ये जो हमारा डबल क्रोशिया है उसके ऊपर हमने फिर से डबल क्रोशिया किया, सेम राउंड रिपीट करेंगे, दो चेन और ये डबल क्रोशिया की चेन में डबल क्रोशिया किया, एक और दो चेन, फिर ये डबल क्रोशिया की चेन में डबल क्रोशिया बनाया। डबल क्रोशिया जो है यहाँ पर हमने बहुत बड़े बड़े नहीं बनाने, थोड़े छोटी साइज़ के रखेंगे। दो चेन, ताकि यहाँ पर ये जो होल वाला पोर्शन है ये ज़्यादा होल, बड़े बड़े होल ना दिखे, इसलिए ये वाले जो हमने डबल क्रोशिया बनाने हैं ये थोड़े छोटी हाइट के रखेंगे। राउंड को कंप्लीट करेंगे। राउंड देखिए कंप्लीट हो गया। दो चेन लिए, एक दो तीन, थर्ड चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया, एक दो तीन चार पाँच चेन लिए, फिर से सेम राउंड रिपीट करेंगे, एक और दो चेन ली। देखिए यहाँ पर हमने इस राउंड में भी कोई इंक्रीज़ नहीं किया, इसमें भी कोई इंक्रीज़ नहीं करना, लेकिन ये जो राउंड है इसमें जो आप दो चेन लेंगे थोड़े ढीले हाथ से लें ताकि जो है खिंचाव ना आए। अगर हम इंक्रीज़ करते हैं तो फिर आपको नॉर्मल चेन ले सकते हैं, लेकिन अगर हमने तीन राउंड में कोई भी इंक्रीज़ नहीं किया तो इस राउंड में थोड़े से आप लूज़ हाथ से चेन लें। कंप्लीट करेंगे, राउंड को ज्वाइन करेंगे थर्ड चेन में। तो तीन राउंड देखिए मैंने ग्रीन कलर के बिल्कुल सेम बनाए हैं। अब इसके बाद देखिए एक दो तीन चेन लिए, ये जो पहला होल है यहाँ पर दो डबल क्रोशिया बना लेंगे, एक और दो। ये जो पहला हमारी तीन की चेन थी इसके ऊपर तीन की चेन आ गई, उसके बाद दो डबल क्रोशिया किए, फिर ये जो हमारा नेक्स्ट डबल क्रोशिया है इसके ऊपर डबल क्रोशिया किया, फिर नेक्स्ट होल में दो डबल क्रोशिया, फिर यहाँ पर हमने जो डबल क्रोशिया है उसके ऊपर बिल्कुल चेन में डबल क्रोशिया किया, फिर होल में बनाया डबल क्रोशिया एक और दो, फिर यहाँ पर हमने डबल क्रोशिया किया। तो ये एक होल है, ये दो है, ये तीन है, तीन के ऊपर मैंने बना लिया। अब ये फोर्थ है, फोर्थ के ऊपर भी बनाएंगे दो डबल क्रोशिया इस तरह से। इसके बाद ये जो हमारा डबल क्रोशिया है इसके ऊपर हमने डबल क्रोशिया किया। ये देखिए एक दो तीन चार, चार होल के ऊपर मैंने बना लिए। इसके बाद हमने एक चेन ली, ये वाली दो चेन स्किप करेंगे, यहाँ पर हम डबल क्रोशिया करेंगे। इसके बाद ये जो सेंटर है यहाँ पर हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन चार। फिर हमने एक चेन ली, एक चेन लेंगे, चार डबल क्रोशिया किए। उसके बाद ये जो हमारा डबल क्रोशिया है इसके ऊपर भी हमने डबल क्रोशिया करना है। तो टोटल ये देखिए सेंटर में छः हैं, ये यहाँ पर चार हैं, एक इसके ऊपर है, एक इसके ऊपर है, तो ये छः हैं। एक चेन ली, फिर इसको हम स्किप करेंगे, नेक्स्ट में डबल क्रोशिया करेंगे इस तरह से। देखिए ये होल को काउंट कीजिए, एक दो तीन चार तक हमने बनाया, फिर ये पांचवें होल के ऊपर होल आया, फिर सिक्स के ऊपर ये आए छः हमारे, फिर ये सेवन्थ होल के ऊपर फिर से होल आया। तो सात हमारे इस तरह से यूज़ होंगे एक पैटर्न के लिए। अब इसके बाद फिर से यही चीज़ बनेगी। ये देखिए ये जो डबल क्रोशिया है ये हमारी ये तीन की चेन को मान ली, उसके बाद ये दो आएंगे, यहाँ पर दो बनाए, एक, एक और, फिर यहाँ पर डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया किया, फिर नेक्स्ट होल में दो बार बनाया, फिर यहाँ डबल क्रोशिया के ऊपर बनाया, फिर नेक्स्ट होल में दो बार बनाया, फिर डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाया, फिर होल में दो बार बनाया, फिर डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया करेंगे। तो अभी आप देखिए ये एक, ये देखिए एक दो तीन चार हमारे होल बन गए। यहाँ पर भी ये एक दो तीन चार थे, उसके बाद ये जाली आएगी, दो जाली आएंगी। तो एक चेन ली, यहाँ पर डबल क्रोशिया किया, तो ये एक हमारी जाली बन गई। इसके बाद देखिए सॉरी एक डबल क्रोशिया किया, चेन नहीं लेनी, फिर यहाँ पर चार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन चार, चार डबल क्रोशिया बनाए। इसके बाद ये वाले जो है डबल क्रोशिया, इसके ऊपर डबल क्रोशिया किया, फिर एक चेन ली, फिर ये वाला होल स्किप करेंगे, नेक्स्ट में डबल क्रोशिया किया। देखिए ये चार हैं, उसके बाद ये पांचवा, छः और ये सातवां, फिर देखिए एक दो तीन चार, ये पांचवा, छठवां, सातवां, फिर उसी तरह से आएगा। यहाँ पर दो डबल क्रोशिया आएंगे, राउंड को कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये राउंड कंप्लीट होने पर साढ़े नौ इंच है मेरे पास। तो अभी आप देखिए राउंड को मैंने ज्वाइन कर दिया है। ये देखिए कहाँ पर ज्वाइन किया, ये देखिए ये हमने बनाए हैं, छः बनाए हैं। उसके बाद एक चेन ली, एक दो तीन थर्ड चेन में ज्वाइन किया इस तरह से। एक चेन लेके यहाँ पर धागा काट देंगे।
तो अभी आप देखिए ये जो मेरे पास सेंटर में छः इकट्ठे आते हैं ये कितने हैं, यहाँ से काउंट कीजिए। इस धागे के बाद ये पहला है, तो ये एक, ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। आठ मेरे पास इस तरह के आए हैं, तो आठ फ्लावर मेरे आएंगे। और एक बात यहाँ पर जब आप राउंड बनाएं तो ध्यान रखें, देखिए यहाँ पर मेरा अच्छे से ज्वाइन हुआ है, कोई भी ये जो होल है कम या ज़्यादा नहीं हुआ। देखिए एक दो तीन चार, ये पाँच में होल आया, फिर छठे में जे बनाया, सिक्स सेवन्थ में ये होल आया, फिर हमारे पास उसी तरह से है। तो ये मेरा कैसे आया, मेरे पास देखिए यहाँ पर आपके पास हो सकता है यहाँ पर जो होल है कम या ज़्यादा हो जाए, तो उसके लिए आपने क्या करना है, मेरे पास देखिए यहाँ पर 112 थे येलो कलर के स्टिच, 112। तो ये जो हमारे येलो कलर के स्टिच हैं उसके ऊपर हमने 112 ही सिंगल क्रोशिया किए। तो ये जो हमारी सिंगल क्रोशिया वाली रो है, अगर आपके स्टिच कम या ज़्यादा है तो इसमें आप थोड़े एडजस्ट कर ले ये वाली सिंगल क्रोशिया वाली रो में। मतलब मेरे पास 112 है, वो जो 112 है वो 14 का मल्टीपल होना चाहिए, 14 का मल्टीपल। जैसे 112 को अगर आप 14 पे डिवाइड करते हैं तो 8 आता है, तो ये मेरे 8 पैटर्न बने। अगर अगर ये वाले आपके फंदे 14 के मल्टीपल के हिसाब से नहीं है येलो कलर के, फिर आप ये जो हम आपकी रो है सिंगल क्रोशिया वाली उसमें आप थोड़ा एडजस्ट कर लें। अगर 4-5 कम है तो 4-5 इंक्रीज़ कर लें, अगर 1-2 कम है तो आप 2 इंक्रीज़ कर लें। मतलब ये वाला जो आपका सिंगल क्रोशिया का रो रो है इसमें आप एडजस्ट कर लें जितने आपके पास फंदे कम हैं या ज़्यादा हैं। 14 के मल्टीपल के हिसाब से, 14 के मल्टीपल के हिसाब से ये हमारे पास सिंगल क्रोशिया होने चाहिए। फिर आपके ये जो होल है ये ठीक आएंगे। देखिए 56, एक को छोड़कर हमने ये डबल क्रोशिया किया है तो ये 56 मेरे पास होल है 56, तो 7 से हमारा एक पैटर्न बनता है। देखिए 1 2 3 4 5 6 7, 7 से हमारा एक पैटर्न बनता है, तो 56 को 7 पे डिवाइड किया, ये 8 आए हमारे इस प्रकार के। तो अब यहाँ पर हम ये देखिए, अब हमने स्टार्ट कहाँ से करना है, ये जो हमारे 6 डबल क्रोशिया हैं इसी के सेंटर में जो यहाँ पर डबल सिंगल क्रोशिया है यहाँ से हमने स्टार्ट करना है। ये देखिए अगर जैसे मैं 4 और 5 नंबर की ड्रेस बनाती हूँ तो उसमें देखिए सेकंड जो हमारा फर्स्ट राउंड है उसमें मैंने 24 को डबल किया, 48 हो गए, 48, सेकंड में 48 है। फिर ये थर्ड राउंड में हमने एक स्टिच बीच में इंक्रीज़ कर दिया, 96 हो गए, 96। फिर थर्ड में 1 2 3, थर्ड में 96 हो गए, फोर्थ में 96, फिफ्थ में 96। यहाँ पर मैंने सिक्स्थ राउंड नहीं बनाया, नहीं तो ड्रेस का डायमीटर बड़ा हो जाएगा, इसमें मैंने सिक्स्थ राउंड बनाया है।
और फिर आपने जो नेक्स्ट यहाँ पर देखिए आपके पास छियानवे है पांचवा राउंड कंप्लीट होने पर, तो ये आपका फोर्टीन का मल्टीपल नहीं है, चौदह का। चौदह का मल्टीपल अगर होगा तो वो अठानवे होगा, नाइन्टी एट। तो जब मैं सिंगल क्रोशिया का राउंड बनाऊंगी यहाँ पर ग्रीन पाँच के बाद ही यहाँ पर ग्रीन राउंड बनाएंगे चार और पाँच नंबर में। चार नंबर में और आप एक कम बना सकते हैं ये जो है रो। तो फिर जो मैं ग्रीन कलर का सिंगल क्रोशिया का राउंड बनाऊंगी उसमें दो स्टिच इंक्रीज कर दूंगी, छियानवे की जगह वो अठानवे हो जाएंगे, नाइन्टी एट। तो इस तरह से आपने ये हिसाब बनाना है, चौदह का मल्टीपल होना चाहिए। तो यहाँ पर एक नॉट बना लेंगे। ये देखिए ये जो हमारे छः स्टिच हैं इनके नीचे यहाँ पर यहाँ से स्टार्ट करना है, धागा लिया, फिंगर रखेंगे, ये जो हमारा सिंगल क्रोशिया है इसको उठाया हमने, डबल क्रोशिया किया, एक बनाया, दो, तीन, चार। सेम जो ग्रीन कलर की चेन थी उसमें मैंने चार डबल क्रोशिया किए। वर्क को टर्न करेंगे, एक, दो, तीन चेन लिए, तीन चेन लेकर देखिए बिल्कुल स्टार्टिंग वाली जो हमारी चेन है वहाँ पर मैंने डबल क्रोशिया बनाया। फिर नेक्स्ट में तो शुरू में देखिए इस चेन में स्टार्टिंग वाली में दो स्टिच माने जाएंगे, तीन चेन होती है उसको एक डबल क्रोशिया काउंट करते हैं। नेक्स्ट में एक बनाया, फिर नेक्स्ट में एक बनाया। तो अब देखिए शुरू में दो हैं, बीच में मैंने फिर से दो बनाए, लास्ट मेरे पास ये जो चेन रहती है इसमें भी हम दो बनाएंगे, मतलब दोनों साइड्स पर एक एक इंक्रीज़ किया हमने। तो यहाँ पर ये चार थे, अब ये मेरे पास छः हो गए। वर्क को टर्न करेंगे, एक, दो, तीन चेन लिए, फिर से हम शुरू वाली चेन में बनाएंगे बिल्कुल स्टार्टिंग चेन में, तो एक स्टिच यहाँ पर इंक्रीज़ हो जाएगा। फिर नेक्स्ट में एक, नेक्स्ट में एक, फिर नेक्स्ट में बनाया एक, फिर नेक्स्ट में बनाया एक, मतलब बीच में हमने चार बार एक एक बनाया है और शुरू में हमने दो बनाए थे। और ये मेरे पास तीन की चेन रहती है लास्ट वाली, इसमें हम फिर से दो बनाएंगे, एक, एक और बनाएंगे। तो इस तरह से ये बना। यहाँ पर देखिए चार हैं, फिर दोनों साइड इंक्रीज़ किया छः हो गए, फिर दोनों साइड इंक्रीज़ किया आठ हो गए। आठ बनाने के बाद हमने इसे ज्वाइन करना है। देखिए कहाँ पर करेंगे, ये जो हमारा छः हमारे डबल क्रोशिया हैं यहाँ पर हमने इसे ज्वाइन करना है, लेकिन इस साइड से नहीं उठाना, हमने इस साइड से उठाना है। तो यहाँ पर देखिए वर्क को मैंने टर्न किया, यहाँ पर देखिए मैंने कोई चेन नहीं ली, आठ बनाने के बाद कोई चेन नहीं ली, धागा लिया, डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये हमारी इस तरह से है। ये छः के बाद ये ऊपर वाली में नहीं ज्वाइन किया, नीचे वाले सेकंड वाली में, ये फर्स्ट है, ये सेकंड, सेकंड वाली में हमने यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाए तीन, एक बनाया, दो, तीन डबल क्रोशिया किए, उसके बाद दो चेन लिए। देखिए ये हमारे पास छः स्टिच है, इस साइड भी हम तीन बनाएंगे। देखिए ये दूसरा होल है, दो हमारे पास यहाँ पर होल थे तो पहले होल में बना लिया, अब ये दूसरा है। तीन हम यहाँ पर बना लेंगे, एक, दो, तीन। यहाँ पर देखिए हमने कोई चेन नहीं ली, लेकिन यहाँ पर दो ली है। और फिर से हम कोई नहीं चेन लेनी और यहाँ पर हम इसे ज्वाइन करेंगे स्लिप स्टिच से। थर्ड चेन में स्लिप स्टिच से राउंड को ज्वाइन किया, तो इस तरह से ये हमारे पास बना। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास आठ स्टिच हैं, फोर्थ स्टिच तक जाएंगे स्लिप स्टिच बनाकर। तो पहले में अभी हमने बनाया है, ये सेकंड वाले में मैंने स्लिप स्टिच किया, फिर थर्ड वाले में स्लिप स्टिच बनाया, फिर फोर्थ वाले में स्लिप स्टिच किया। चार मैंने स्लिप स्टिच किए हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक, दो, तीन, चार मेरी रह गई। यहीं से वर्क को टर्न करेंगे, एक, दो, तीन चेन लिए, वर्क को टर्न किया। तो यहाँ पर मैं चार स्टिच बनाऊंगी। ये जो मेरे चार, ये देखिए चार हैं, इसके ऊपर एक के ऊपर तो ये तीन की चेन आ गई, तीन आगे डबल क्रोशिया बनाएंगे। नेक्स्ट में हमने डबल क्रोशिया किया, फिर नेक्स्ट में किया, फिर नेक्स्ट में किया। तो टोटल मैंने चार बना लिए डबल क्रोशिया। इसके बाद देखिए ये मेरे पास तीन डबल क्रोशिया हैं, इनके ऊपर तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। लेकिन पहले जो सेंटर है, होल है, एक हम यहाँ पर भी बनाएंगे डबल क्रोशिया। तो ये टोटल देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच हो गए मेरे पास। पाँच के बाद ये तीन के ऊपर तीन बनाएंगे तो आठ हो जाएंगे, आठ डबल क्रोशिया हो गए। यहाँ सेंटर में हम दो बनाएंगे जहाँ पर दो की चेन है, एक और दो, दस डबल क्रोशिया हो गए। फिर से ये तीन है, तीन के ऊपर तीन बनाएंगे, तेरह डबल क्रोशिया हो गए। फिर यहाँ सेंटर में बनाएंगे ये चौदह डबल क्रोशिया। टोटल यहाँ पर मेरे पास अठारह डबल क्रोशिया रहेंगे, चौदह हो गए। अब ये लास्ट में ये चार रहते हैं, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह, एटीन डबल क्रोशिया हो गए। देखिए इस तरह से ये बना है। यहाँ पर हमने इसे ज्वाइन नहीं करना। तो अब देखिए इसके बाद हम क्या करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच हमने चेन लिए, वर्क को टर्न किया। पहले वाली चेन में, बिल्कुल स्टार्ट वाली चेन में नहीं बनाएंगे क्योंकि उसमें ये तीन चेन आएंगी, तीन चेन और दो हमने सेंटर में लेनी है तो वो ली है, शुरू में पांच ली है। नेक्स्ट में बनाया, देखिए इस तरह से एक बनाया, फिर नेक्स्ट में ये दो, फिर नेक्स्ट में तीन, फिर नेक्स्ट में चार, चार हमने देखिए डबल क्रोशिया किए। शुरू में हमने पांच चेन ली थी, तीन डबल क्रोशिया के लिए ली, ली थी, दो हमने सेंटर में लेनी है, जो अभी ये देखिए ये वाली दो चेन यहाँ पर भी ली है। फिर नेक्स्ट में बनाएंगे, यहाँ पर नीचे स्किप कोई नहीं करनी, फिर से चार बना लेंगे, एक, दो, नेक्स्ट नेक्स्ट में बनाते जाएंगे, तीन और चार, फिर दो चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट में बनाया एक, दो, तीन, चार, फिर दो चेन लिए, फिर नेक्स्ट में बनाया एक, दो, तीन, चार, फिर हमने दो चेन लिए और लास्ट जो हमारे पास चेन रहती है उसमें हम एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए तीन चेन जितना जो डबल क्रोशिया होता है, दो हमने चेन ली है तो पाँच जितना हो गया, इसीलिए हमने शुरू में पाँच चेन ली थी। वर्क को टर्न करेंगे, देखिए इस तरह से ये बना है, इस तरह से रहेगा। अब हमने इसको ज्वाइन करना है, पहले हम इसे ज्वाइन करेंगे, बाकी का हम बाद में बनाएंगे। एक, दो, तीन हमने चेन लिए, तीन चेन लेकर स्लिप स्टिच बनाएंगे। कहाँ पर देखिए ज्वाइन करेंगे, देखिए यहाँ पर हमने बनाया था, इसके बाद ये होल है और ये दूसरा होल है, दूसरे होल की जो साथ ये डबल क्रोशिया है उसके बाद यहाँ नहीं, यहाँ पे हमने ज्वाइन करना है।
स्लिप स्टिच से ज्वाइन करना है। देखिए एक होल, ये दो होल, दो होल के साथ जो डबल क्रोशिया है यहाँ पे ज्वाइन करना है। यहाँ पर मैंने स्लिप स्टिच से ज्वाइन करना है। ये धागा इधर को रखेंगे इस तरह से। तो ये जो तीन चेन है इसको एक डबल क्रोशिया काउंट करेंगे, फिर धागा लिया, यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया और बनाएंगे, एक दो तीन, तीन डबल क्रोशिया बनाए और शुरू में ये जो हमने तीन की चेन ली थी तो टोटल ये चार हो गए। यहाँ पर देखिए तीन नहीं दो लीजिए, ये चेन ज़्यादा बड़ी है। एक दो, दो चेन लेकर ज्वाइन करेंगे। ये देखिए एक और दो, दो के यहाँ पर हमने ज्वाइन करना है। स्लिप स्टिच से इसे ज्वाइन किया। फिर यहाँ पर देखिए तीन, तीन डबल क्रोशिया और बनाएंगे। ये जो हमने दो चेन ली है, एक स्लिप स्टिच बनाया है, तो ये तीन चेन जितना जो है एक डबल क्रोशिया काउंट किया जाएगा। फिर यहाँ पर तीन और बना लेंगे तो टोटल ये चार हो जाएंगे। एक दो तीन चेन लिए, तीन चेन लेकर यहाँ पर हमने इस तरह से बनाया। इन दोनों को उठाकर सिंगल क्रोशिया किया, फिर इसी जगह चार और बनाएंगे, एक दो तीन चार, इस तरह से ये आया। एक चेन ली, ये मेरे पास चार डबल क्रोशिया हैं सेंटर में इन दोनों के, यहाँ पर सिंगल क्रोशिया किया, फिर एक चेन ली, फिर ये देखिए यहाँ पर जो होल है इसी तरह से यहाँ पर बनाएंगे, चार बनाएंगे पहले, दो तीन चार डबल क्रोशिया किए, एक दो तीन चेन ली, यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया किया, फिर यहाँ पर चार फिर से बनाएंगे, एक दो तीन चार, एक चेन ली, फिर ये चार हैं, चार के सेंटर में सिंगल क्रोशिया किया, फिर एक चेन ली, फिर यहाँ पर देखिए ये सेंटर वाला हमारा फ्लावर है, यहाँ पर भी हम चार बनाएंगे, एक दो तीन चार, एक दो तीन चेन लिए, चार बार बना लिया फिर से मैंने, देखिए इस तरह से आया, एक चेन ली। इसी तरह से मैं यहाँ पर बना के आपको दिखाती हूँ। एक चेन ली, सेंटर में ज्वाइन किया, फिर एक चेन ली। अब ये लास्ट होल है, इसी तरह से यहाँ पर आठ की कली बनाएंगे। पहले हम चार बनाएंगे, चार बना लिए, एक दो तीन, सिंगल क्रोशिया किया, फिर से चार बनाएंगे, दो तीन चार, इस तरह से ये बना। अब इसे ज्वाइन करेंगे। देखिए ये एक है, ये दो है, एक और दो, दो के साथ जो डबल क्रोशिया है यहाँ पर ज्वाइन करेंगे। स्लिप स्टिच से मैंने ज्वाइन किया, एक चेन लेंगे, धागे को काट देंगे, तो ये इस तरह से ये हमारा फ्लावर बना।